नमस्कार दोस्तों, बहुत रियल एस्टेट की एजुकेशन वाला वीडियो होने वाला है, बहुत लोगों को छूने वाला है, बहुत लोगों का फ़ायदा करने वाला है। पेड कंसल्टेशन का ही कुछ दे रहा हूँ, आप ऐसा समझ ले। सवाल है जो लोगों का अक्सर अक्सर पूछा जाता है, sir will I get exit, Guruji exit मिल जाएगा, डाल दूँ पैसा? तो आज जवाब देने वाला हूँ, क्योंकि रो एक एक करके किसको जवाब दूँ। रियल एस्टेट तेजी पे है, पैन इंडिया एप्लीकेबल है ये video, pan India real estate पे एप्लीकेबल है, जहाँ बड़े शहरों में जहाँ भी है। gurgaon का एग्जांपल फॉर एग्जांपल कुछ तो यूज़ करना पड़ता है, तो मैं एग्जांपल यहाँ का भले यूज़ करूँ, बट एप्लीकेबल सब चीज़ों के लिए। What has happened, there is a run up has happened and is happening in the real estate. ठीक है, प्रोजेक्ट लॉन्च होता है, कोई पेमेंट प्लान आता है, कुछ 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 करके उसमें पैसा जाना होता है और लोग सोचते हैं कि यहाँ डाल दिया तो रेट बढ़ गए हैं। फॉर एग्जाम्पल gurgaon के अंदर कहीं आपने सात, साढ़े सात, आठ हज़ार स्क्वायर फीट पे इन्वेस्ट किया था, वहाँ बिल्डर प्राइस को ले गया है दस हज़ार, तो आपको लगता है नाइन्टी फाइव हंड्रेड में तो एग्जिट हो जाएगा, ये पैसा कमा लिया। अब ये नया वाला जो आ रहा है तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह हज़ार वाला या अठारह, जो भी इसमें भी डाल लेता हूँ, ये बीस परसेंट तीस परसेंट पे खेला खेल लेंगे। तो एडवाइस मैं आपको बताने वाला हूँ कि will you get exit, तेजी के मार्केट में will you get exit. ठीक है, तो एक चीज़ आपको इंडिया का नंबर वन क्लैरिटी गिवर बता रहा है कि एग्जिट, एंड ये आप लिख के ले लो कहीं पे, exit you will get surely, hundred नहीं थाउजेंड परसेंट एग्जिट मिलेगा। लिख के लिख लो कहीं पे, ये वीडियो रिकॉर्ड कर लो, दुनिया को बता दो, एग्जिट मिलेगा, हम सबको मिलेगा, इस पृथ्वी से सब एग्जिट हो जाएंगे। ग्यारह सौ करोड़ एग्जिट हो चुके हैं, अभी साढ़े आठ सौ करोड़ रह रहे हैं, इनने भी एग्जिट होना है। इसके अलावा अगर कोई एग्जिट अगर आप पूछते भी हो किसी से, कोई बोलता है वो तो धूर्त है ही है, धूर्त वर्ड I hope आप समझते हैं हिंदी का, लेकिन अगर आप पूछते हो तो आप मूर्ख हैं। पूछने वाला मूर्ख है, प्रॉमिस करने वाला धूर्त है। ये याद रखना वर्ड, पूछने वाला मूर्ख है और उसकी हाँ भरने वाला धूर्त है। अब इसको थोड़े नंबर्स के तहत समझा रहा हूँ, तो अब ये समझ में आ गया। द्वारका एक्सप्रेसवे पे डेढ़ पौने दो साल पहले कुछ बना, लॉन्च हुआ नाइन थाउजेंड समथिंग पे, अलग अलग स्कीम में थी, अभी वो सब खड़ा है, विच इज़ वेरी गुड कि मैं देखने गया था द्वारका एक्सप्रेसवे पे, अब वहीं पे बीस हज़ार रुपये फुट पे लॉन्च हो रहा है। लॉन्च मतलब बिल्डर दे रहा है, तो क्या प्राइस बीस हज़ार हो गया? रीसेल ट्राई करो तो चौदह पंद्रह में भी ग्राहक लगेगा नहीं। तो कोई यूं सोचे कि नहीं बीस हो गया तो फिर बीस का रेट क्यों हो गया? मैं इस पे वीडियो बना चुका हूं पहले कि इन्वेंट्री कितनी है, that has to be तो ये प्राइस डिफरेंशियल हमेशा रहेगा, इस पे रीजनिंग पहले भी बता दी है, पर आप इसके चक्कर में इन्वेस्ट ना करें कृपा करके। ये एग्जिट के चक्कर में don't bite more than you can chew. तो मैं इसको परसेंटेज में बताता हूँ। आइडियली स्पीकिंग एक प्रोजेक्ट लॉन्च होता है, चार साल का बोला जाता है कि बन जाएगा, बनता पाँच से छः साल में, N G T N G T के बैन और आपको पता है, ठीक है। तो पाँच साल का एवरेज ले लेते हैं, छः थोड़ा लेट हो जाएगा, चार बहुत जल्दी हो जाएगा, बहुत ही कोई ग्रेट एक आधा बिल्डर है वो बनाएगा, या जो फेजेज़ में लॉन्च कर रहा है। अभी जो इकट्ठे से लॉन्च हो रहे हैं और आठ सौ सात सौ बिक जा रहे हैं एक बार में और एक बार में बन रहे हैं, तो मिनिमम पाँच साल, ठीक है। तो ये पाँच साल हो गया। यहाँ पे आपने पैसा देना है ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट यहाँ तक। तो अगर आपके पास केवल पच्चीस परसेंट ही है और आप उस पे से निकलना चाहते हैं एग्जिट लेके, तो रिस्क हाई है। अगर आप इसमें घुस रहे हैं पचास परसेंट ही पैसा लेके, तो रिस्क कम हो जाता है। और अगर आपके पास पूरा ही सौ प्रतिशत पैसा है, ठीक है, तो रिस्क और कम हो जाता है। It is possible that at twenty five percent it is possible that you may get an exit, but you don't plan it that way. मिल गया, फिर कोई और अपॉर्चुनिटी आ गई, फिर कर लिया तो ठीक है, अदरवाइज आज के दिन मार्केट में कोई एग्जिट दिलाने में इंटरेस्टेड ही नहीं है, इज़ ए फैक्ट. बहुत सर फूट रहा है क्योंकि मार्केट में अभी मार्केट ऐसा है, सब सबके मजे ले रहे हैं, बेचने वाले खरीदने वालों के, खरीद कर बैठने वाले बेचने वालों के या खरीदने वालों के, ठीक है, और बाकी जो कहीं कोई भय में चल रहा है, कोई लालच में चल रहा है, तो इमोशंस बहुत चल रहे हैं। क्लैरिटी कुछ वो है नहीं, स्टॉक एक्सचेंज नहीं है कि सेल ऑर्डर कंफर्म्ड है, I want to sell, okay you want to sell at what price, okay this price, okay you want to buy, okay now you want to sell, no I don't want to sell. तो भाई तू क्यों पूछ रहा था, मैं तो रेट जान रहा था। तो अब ये जब मार्केट में हो जाता है तो कोई मार्केट में रेट है ही नहीं, बिल्डर का रेट ये है, तो अभी लेने वाले भी सीधा यहीं कूद रहे हैं क्योंकि वो पेमेंट प्लान ऐसा है या भाई उसमें हीरे मोती चांदी लगा देते हैं नए प्रोजेक्टों में, कुछ बेटर दे भी रहे हैं डेफिनेटली, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो technologies, construction technologies, facade, architecture, सब कुछ कुछ ना कुछ बेटर और ज़्यादा लेकर आ ही रहे हैं। तो आप लोगों से सबसे गुजारिश है, कहीं भी शुरू में एग्जिट करने के, के चक्कर में आप कहीं इन्वेस्ट ना करें कि मैं बस एक साल ही होल्ड कर सकता हूँ। एक साल होल्ड कर सकते हैं, ये ज़्यादातर वो लोग हैं जो पापा मम्मी के पैसे से खेल रहे हैं या अपना ही कुछ थोड़ा बहुत पैसा है। ओवर लीवरेज मत करें मार्केट में। और बिल्डर्स भी अब शाणे हो गए हैं, बिल्डर्स भी अपफ्रंट ई यू आई ही तीस पचास लाख का मांगने लग गए बड़े बड़े, कि भाई जिसके पास एक बार में इतना देने की कैपेसिटी है तो तुम आ जाओ, नहीं तो builder also doesn't want a situation wherein everybody with twenty five percent money only has got into the project, he is very happy, and वो जैसे ही ट्वेंटी फाइव परसेंट का आपका गया और उसने पैंतीस परसेंट वाली डिमांड मांगी तो आप कह रहे हो नहीं मैं तो resale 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 करके, तो उसको तो घर बनाना है। तो बिल्डर्स भी थोड़े स्मार्ट हैं, थोड़े बिल्डर्स की भी मेरे से बातचीत हुई है, उनको भी एडवाइस ये दी है और एडवाइस देने में अब एक चीज़ मैंने एडवाइस दी है और मार्केट में आपको आती दिखेगी। My advice to all the builders which have given very recently is just have a construction linked plan अपने हिसाब, क्योंकि वो पावर फिर बिल्डर के हाथ में, तेज़ी से बनाना है, धीरे बनाना है, शुरू में जल्दी बनाना है फिर धीरे बनाना है, तो उसके हाथ में। और जो ग्राहक है वो श्योर नहीं है, क्योंकि आपको पता है दो साल में भी सत्तर परसेंट डिमांड आ सकती है। वो खट करके स्ट्रक्चर बना दिया, उसके बाद मेकअप, बहू का मेकअप वाली बात होती है, मेकअप अपने आराम से करते रहेगा डिपेंडिंग ऑन उसका वो। तो इसमें अब जो जेन्युइन पैसे लेके बैठे हैं, जिनके पास जेन्युइन पैसा है, वही मार्केट में करें। अब ये भेड़ चाल में मत करें, नहीं तो ये आप इसको स्पेकुलेटिव मार्केट का बनाने में लगेंगे, फिर वो पच्चीस पच्चीस परसेंट लेके सारी दुनिया बैठी है। क्या ये मार्केट में अभी ये सिचुएशन अगले एक साल में प्ले आउट होती दिख रही है? जो दो साल पहले लॉन्चेज हुए थे टेन नाइन्टी ट्वेंटी एट्टी, आपको पता है gurgaon जैसे मार्केट में और कहीं अलग जगह भी हुए थे, क्या उसका फ़र्क पड़ेगा? उसका शायद इसलिए ना फ़र्क पड़े क्योंकि वो लोग अभी भी नहीं बेच रहे, अभी भी मार्केट में एक साल बचा है आने के लिए, और वो जितने वीक हैंड्स हैं वो धीरे धीरे मार्केट में निकलते रहते हैं, एक बार में नहीं आते। और कई बार क्या, जब एप्रिसिएशन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो कई बार इट मेक्स सेंस. ये भी बहुत गहरी बात बता रहा हूँ क्योंकि लोग ना ब्लैक एंड वाइट करके लेके, लेके जाना चाहते हैं वीडियो में। सलाह सलाह हमेशा लेयर्ड रहती है, ग्रे रहती है एंड हायर ऑर्डर थिंकिंग रहती है। अब ध्यान से सुनना, अगर मैंने एक पिचहत्तर लाख की चीज़ ली, टू बी एच के टाइटिस सा जो ये निकले थे, अगर ये रनअप करके सवा करोड़ के ऊपर चले गए हैं, one point three, one point four चले गए हैं, तो भैया one point three, one point four पे भी तीन टका रेंटल यील्ड मिलेगा, पर वो मेरे पिचहत्तर लाख पे रेंटल यील्ड बन जाता है साढ़े पाँच टका, पाँच टका, साढ़े पाँच टका। तो पाँच साढ़े पाँच टका रेंटल यील्ड अगर मेरा बन गया और अब मैं लोन लूँगा और लोन पे मेरे को इनकम टैक्स रिबेट लेगा, तो वो मेरा जो शॉर्टफॉल है वो कम है, मतलब मेरी जेब से बहुत ज़्यादा मेरे पे लोड नहीं आ रहा। तो मेरे पे लोड नहीं आ रहा और मेरी लो, लोन टेकिंग कैपेसिटी है जो बहुत लोगों की होगी, तो वो क्योंकि वो उनके अगेंस्ट लोन तो कईयों ने सबवेंशन और ये सब स्कीमें थी उसके अगेंस्ट लिया ही गया है ना वो, ठीक है, सिबिल विबिल चेक किया ही गया है। तो जब वो मेरे पे लोन की मार गिरेगी तो मेरा वो कुशन हो जाएगा इनकम टैक्स रिबेट से और रेंट से, बिकॉज लास्ट दो साल में रेंट्स बहुत बढ़ गए हैं आपको पता है, और आने वाले एक साल में और बढ़ने हैं। तो सडनली वो प्रॉपर्टी लोगों को कैश फ्लो पॉजिटिव होती दिख रही है कि भैया बीस परसेंट तो किसी तरह उस टाइम दे ही दिया था हमने जोर लगा के, ठीक है, अब दस पंद्रह परसेंट और दे देंगे पोजीशन पे, ठीक है। तो लोन मैं लूँगा मान लो साठ पैंसठ परसेंट का, तो ये साठ पैंसठ पैंसठ लोन में जितना इंटरेस्ट कंपोनेंट है उतना तो मेरे को किराया मिल जाएगा। ये कैलकुलेशन हो रही है क्योंकि आपने सौ पे लोन नहीं लिया, रेंटल यील्ड आपको साढ़े पाँच टका मिल रही है इन्वेस्टेड अमाउंट पे, अभी करंट मार्केट प्राइस पे मिल रही है तीन परसेंट। I hope ये इतनी मैथ आप सबको समझ में आ रही है। जिनको समझ में नहीं आ रही है तो मैं बिल्कुल भी समझाने नहीं वाला, वो शिक शिक करके एक्सेल पे कि भाइयों बहनों ये देखो ऐसे नहीं समझा रहा, बिकॉज मेरे सारे channels are not for those people जो नहीं समझ सकते। ये भी एक जो भी लगाना लगा लो, ठीक है, तो हर एक को ऐसे एंट्री नहीं है। तो आप समझ गए कि भैया साढ़े पाँच मेरे ओरिजिनल पे है, अभी वाला जो मार्केट प्राइस चल रहा है तीन पे है, और अगर मैंने लोन ही इस साढ़े पाँच पे केवल साढ़े सिक्स सिक्सटी फाइव परसेंट पे लिया, तो अगर मेरा eight eight point five percent मेरा इंटरेस्ट का रेट है, तो मेरे को जो ब्या वो मिल रहा है रेंट, वो will take care of this. Plus जो इनकम टैक्स बेनिफिट है प्रॉपर्टी का, इनकम टैक्स का मिलता है छियासठ हज़ार के करीब एक इंसान को मिलता है साल का, और हस्बैंड वाइफ दोनों ले रहे हैं तो एक लाख बत्तीस हज़ार भी हो सकता है। वो मेरा एक तरह से प्रॉफिट हो गया या वो मेरा प्रिंसिपल पे करने के काम आ गया। तो जब ये चीज़ें होंगी, क्योंकि जब ये चीज़ें होंगी मैं ये वीडियोज़ फिर समझाऊंगा लोगों को, तो लोग बेचेंगे नहीं, तो वो वो रेट पक्का हो गया। तो रेट आपको समझना है, तीन चार साल प्रोडक्ट में रहने के बाद ही पक्का होना है, अदरवाइज वो कोल्ड कॉफ़ी का झाग है बिल्डर का। और इस चीज़ से जो नहीं खरीद रहे, जो नहीं खरीदना चाह रहे, जिनके पास पैसे नहीं है या कन्विक्शन नहीं है या डर है या भय है, और जो इस चीज़ को कह रहे हैं फोमो है, फोमो है, अरे ये सब गिरेगा मरेगा, ये रियलाइज़ नहीं कर रहे कि वो जो आपको अभी जो फ्रॉथ दिख रहा है वो भी सॉलिड चीज़ बन जाएगी तीन से चार साल में, क्योंकि इकोनॉमी की ग्रोथ होनी है, इलेक्शंस के रिजल्ट्स आने हैं, स्टॉक मार्केट ने बढ़ना है, इन्फ्लेशन ने बढ़ना है, पैसे का ही कुछ नहीं आएगा। तो वो सौ आपका डेढ़ सौ हो गया तो उसमें बल्ले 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 करने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो इन्फ्लेशन डायन ही खा जाएगी, जो कि ऑफिशियली छः सात परसेंट है। पर अगर मिडिल क्लास की एस्पिरेशनल वाली लगा लूँ मैं, क्योंकि जो काउंट नहीं होती गवर्नमेंट के चार सौ उस डेटा में जो A I C P N number निकालते हैं, तो इन्फ्लेशन शायद बारह तेरह चौदह परसेंट है। आप देख लो आप कौन से स्कूल में बच्चे को पढ़ाना चाहते हो, उसका क्या हो रहा है, रेंट्स का क्या हो रहा है, क्योंकि जो गवर्नमेंट डेटा करती है वो बहुत ऑफिशियल और अलग तरह से करती है, एक अनऑफिशियल सिस्टम और इकोनॉमी भी चलती है इंडिया में, आपको पता है, ठीक है। तो ये करना ज़रूरी है, इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर लें, बट एग्जिट करने के लिए ना करें, होल्ड करने के करें, क्योंकि मोनोपोली का अगर आपने देखा होगा तो मोनोपोली के गेम अगर खेला होगा, जो बच्चे खेलते हैं, अगर जिन जिन ने खेला है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मोनोपोली लिखना आप सारे के सारे। तो गेम में वही ज़्यादा देर तक बना रहता है, उसमें कोई हार जीत नहीं, क्योंकि चलता ही रहता है गेम, उसमें लोग बैंकरप्ट होकर निकलते रहते हैं और वो लंबा गेम रहता है। ज़्यादा लंबा वही रहते हैं जो मार्की प्रॉपर्टीज़ ले लेते हैं और दबा के किराया खाते हैं और वो बनाते ही चले जाते हैं और जो कमाते हैं। जिनने realestate में एंट्री एग्जिट एंट्री एग्जिट करके रोटी खानी है बिकॉज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, वो कहीं पहुंच नहीं रहे हैं, ये याद रखना। पहुंचेंगे realestate में वही जिनके पास रोटी खाने का पैसा realestate से नहीं निकालना है और होल्डिंग पावर है।
जो केवल ये एग्जिट एंट्री एग्जिट एंट्री के चक्कर में हैं, तो आपको देखना है कि एक जगह पे एंट्री और एग्जिट आपको उस रेट पे नहीं होना जो रेट मार्केट में दिखाया जा रहा है। पर जब आप चीज़ खरीदेंगे तो आप उस रेट पे खरीद रहे हैं जो रेट है, आप समझ रहे हैं, वो तो पक्का रेट बढ़ा हुआ रेट है, तो वो वो भी बढ़ता हुआ दिखता है आपको, लेकिन वो रेट बढ़ता हुआ दिखेगा वो भी एक टाइम तक झाग है, और ये जो डिफरेंस था झाग का ये कवर हो जाएगा, तो यहाँ रहने में ही फ़ायदा है, नहीं तो दोबारा E D C, I D C, G S T, brokerage और रजिस्ट्री और ये सब चार्जेस पे करते रहोगे। तो अपनी प्रॉपर्टी ले लो, शांति से ले लो, और कोई ल्यूक्रेटिव लग रही है और पैसे नहीं है तो उसको पास कर दो, मुस्कुरा लो, कंसोलिडेट कर लो, कूदी कूदी मार के एक लिया फिर बेचा। और सेम शहर में कभी भी प्रॉपर्टी एग्जिट नहीं करना चाहिए। आपका एक्स शहर में इन्वेस्टमेंट था, उसकी स्टोरी प्ले आउट हो गई, या स्टोरी प्ले आउट ही नहीं हो रही, या आपको लगा था ग्रेट स्टोरी है, ग्रेट स्टोरी नहीं निकली, कोई भी कारण है, अब आपको मज़ा नहीं आ रहा, तो इसमें से एग्जिट बनता है। एंड then यहाँ आपको स्टोरी वाई शहर में ठीक लग रही है तो आप डालो। वो एक ही शहर में, जैसे gurgaon में, में इस रोड पे मैंने ले ली, अब इस रोड पे लॉन्च हो गया, इधर लॉन्च हो गया, अरे भैया वो सब ही बढ़ रहा है, उसी रेशो में बढ़ रहा है, कहीं यहाँ बढ़ता है, कभी यहाँ बढ़ता है, कभी यहाँ बढ़ता है, हर जगह बढ़ जाता है। अब न्यू gurgaon के रेट अगर बढ़ गए और बढ़ रहे हैं और बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और वहाँ पे सोलह सत्रह अठारह हज़ार के लॉन्चेज आएंगे, तो गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन और महंगी रहेगी, द्वारका एक्सप्रेस में महंगा रहेगा, क्योंकि रिलेटिवली वो उससे ऊपर ही रहेंगे। इट इज़ समथिंग लाइक कि अगर gurgaon, अगर ग्रेटर नोएडा बढ़ेगा तो gurgaon तो बढ़ेगा, <laughs> मतलब ग्रेटर नोएडा बढ़ रहा है तो फिर नोएडा बढ़ेगा, अगर ग्रेटर नोएडा बढ़ रहा है तो नोएडा बढ़ेगा, नोएडा बढ़ रहा है तो gurgaon को बढ़ना है, क्योंकि प्राइस डिफरेंशियल चीज़ों का हमेशा रहना ही है देर सवेर, एंड वो कई बार चेंज होता रहता है, ये डायनेमिक सिचुएशन रहती है। तो आई होप इस वीडियो के माध्यम से आप समझे। मैं वेबिनार्स और अपॉर्चुनिटीज़ और प्रोजेक्ट्स टॉप सेवन से दस शहर के इंडिया में जो हैं वो लाता रहता हूँ रेगुलरली। उसके लिए कमेंट सेक्शन में एक मेरा realestate टेलीग्राम ग्रुप है, अगर आप उस पर नहीं हैं ऑलरेडी तो उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। उस पर पोल्स भी होती हैं, इन्फॉर्मेशन होती है, अपडेट्स होते हैं, वीडियोस होते हैं, वेबिनार्स होते हैं, लाइव प्रोजेक्ट्स होते हैं, और वो सब चीज़ें बहुत बढ़िया तरह से करी जाती हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you very much.